कॉल रसीव नहीं की क्योंकि सह बहुत अकेली है और उसका तुम्हारे सिवा कोई भी नहीं उसे तुम्हारी जरूरत है समझ रहे हो ना यह मान किसी भी वक्त कुछ भी कर सकता है उसका घुसा तो तुम जानते ही हो हाँ कहो तुम्हें एक दिन वार्निंग दी थी यमान करीम ली उसे दिन गोली चला देनी चाहिए थी मैंने नहीं जलाई जो तुम्हारे बस में नहीं वो बात ना करो सोच समझ के बात करो यमान तुम सहर के साथ इहत्याद से काम लोगे ये मत समझो के तुम हमेशा जिन रहोगे सहर चल जी अपादेर तुम से यूसफ चीन लेगी समझे तुम और मैं भी उसके साथ मिलकर पूरी कोशिश करूगा सहर जल जी अपादेर तुम से यूसफ चीन लेगी समझे तुम और मैं भी उसके साथ मिलकर पूरी कोशिश करूगा इस तरह से तो सलीम भी या कही दफ़ा आ चुका है लेकिन वो तो ऐसा नहीं कर सकता नदीम आखरकार हमें चोटा सा कलूप मिल गया है एमान वो शिकायत करने वाला हिक मार्द है समझ रहा हूं कि वो कौन है हम उसे तराश कर रहे हम चलती उसे ढून लेके अब जरूरत में मुझे मालूम है कि शिकायत किस ने की है